मॉर्निंग थर्ड क्लास बच्चे, हम लोगों ने 6.1 लास्ट वीडियो में फिनिश करी, ठीक है। इसमें आपका डिवाइड करना था बाय ग्रुपिंग से, ठीक है। अगला जो आपका टॉपिक है बेटा पेज नंबर 37 में डिवीज़न बाय रिपीटेड सब्ट्रैक्शन। हम डिवीज़न को रिपीटेड सब्ट्रैक्शन के थ्रू कैसे करते हैं, आइए हम इसका कॉन्सेप्ट समझते हैं बच्चे। देखिए आपका एग्जाम्पल सपोज दिया गया है, पेज नंबर 37 ओपन करेंगे। 12 sweets are to be distributed to some boys. Each boys should get 3 sweets. How many boys are there? देखिए बच्चे, इस एग्जाम्पल में आपको दिया गया है कि 12 आपको टॉफ़ीज़ या कुछ भी मीठी, कुछ भी स्वीट्स दी गई हैं, उनको आपने कुछ बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट करना है, राइट। तो each boy should get 3 sweets, हर एक बच्चे को 3 स्वीट्स मिलेंगे। तो बताने कि कितने टोटल बॉयज़ यहाँ पर हैं। तो देखिए we have to find out how many times 3 sweets can be taken from 12 sweets, यानी कि हमको ये निकालना है कि 3 आपका कितने टाइम, अ, ले लिया जाए किससे, 12 स्वीट से, या फिर हम इसको कह सकते हैं कि 3 कितने टाइम्स 12 से सब्ट्रैक्ट होगा। तो बेटा देखिए ये हम इसमें कॉन्सेप्ट करेंगे। देखिए first time give 3 sweets to 1 boy, यानी कि सपोज हमने एक बच्चे को 12 में से 3 स्वीट्स दे दी, राइट। तो देखिए अब 12 आपके पास टोटल स्वीट्स हैं, उसमें से 3 जब कम हो गई तो आपकी कितनी स्वीट्स बच गई, 9 बच गई, क्योंकि एक बच्चे को आपने 3 स्वीट्स दे दी। Give 3 sweets to next boy, अब अगला जो आपके पास बच्चा है उसको आप 3 दे दीजिए, तो अब आपका 9 में से 3 गए, 6 बच गई। तो give 3 sweets to next boy, अगले बच्चे को आप 3 दे दीजिए, तो 6 में से 3 गए तो 3 बच गई। इसी तरह give 3 sweets to next boy, अगले बच्चे के को आप 3 और दे दीजिए। अब आपके पास कितनी बची, 0, कोई भी स्वीट नहीं लेफ्ट हुई। तो आपने कितना करा, 1 2 3 4, यानी कि आपके पास टोटल कितने बच्चे थे, 4 बच्चे थे, जिसको हमने ये स्वीट्स इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दी, right. How many boys got the sweets, कितनी मिली, 4 boys got the sweets. How many times we subtract 3, 4 time, है ना। देखिए अब देखिए एक बच्चे को 3 मिल गई, दूसरे को 3 मिल गई, तीसरे को 3 मिल गई एंड फोर्थ को 3 मिल गई। तो हमारे पास टोटल कितने बॉयज़ हो गए, 4 बॉयज़। ठीक है बच्चे, तो ये आपका है डिवीज़न एज रिपीटेड सब्ट्रैक्शन का concept. Thus we see that 12 sweets are distributed, 3 each among 4, यानी कि 12 हमने स्वीट्स को हर एक बच्चे को 3 3 स्वीट्स डिस्ट्रीब्यूट कर दी और आपके पास टोटल 4 बॉयज़ हैं। ठीक है, for this distribution we subtract 3 repeatedly from 12। हमने 12 में से 3 को <clears throat> बार बार उसको सब्ट्रैक्ट किया। कब तक सब्ट्रैक्ट किया, जब तक आपके पास 0 ना बच जाए, राइट।
कितनी बार किया हमने? 4 टाइम। तो 12 divided by 3 is equal to 4। Thus we observe that division is repeated subtraction, इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा। In 12 divided by 3 is equal to 4, 12 is dividend, 3 is divisor and 4 is quotient. बेटा देखिए, अभी हमने लॉन्ग डिवीज़न मेथड भी आपको डिवीज़न से समझाना है किस तरीके से करते हैं। अभी आप समझिए कि आप किस तरीके से रिपीटेड सब्ट्रैक्शन से डिवाइड निकालते हैं। देखिए, हमने सपोज एक आपको ना बेटा पहले हम एग्जाम्पल समझाते हैं, देन हम लोग एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। देखिए सपोज आपने 24, यहाँ पर ये देख लीजिए, अब आपको 24 टॉफ़ीज़ हैं और 3 आपके पास बॉयज़ हैं, तो आपको ये बताना है कि कितनी टॉफ़ीज़ एक बच्चे को मिलेंगी। उसके लिए हम रिपीटेड सब्ट्रैक्शन कैसे करेंगे बच्चे। देखो पहले 24 में से आप 3 को माइनस कर देंगे, ठीक है। जब आपने 24 में से 3 को माइनस किया तो आपके पास कितना बचा, 21 बचा, ठीक है। अब 21 को अगेन 3 इसमें से माइनस कर दीजिए, तो अब आपके पास कितना बचा, 18 बचा, ठीक है बच्चा। अब 18 में से अगेन 3 माइनस कर दीजिए तो आपके पास 15 बचेगा। 15 में से आप अगेन माइनस करिए, it is your repeated subtraction, हम बार बार सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, तो आपका 12 बचा। 12 में से 3 को माइनस किया, 12 में से 3 को माइनस किया, 9 बचा। 9 में से अगेन 3 को माइनस किया तो आपके पास 6 बचा। अब 6 में से 3 को माइनस किया तो आपके पास कितना बचा, 3। अगेन 3 में से 3 को माइनस किया तो वी आर गेटिंग 0। बेटा आपने ये प्रोसेस तब तक करना है जब तक आपके पास 0 ना आ जाए। अब देखिए हमने कितनी बार, 1 2 3 4 5 6 7 और 8, ठीक है। तो हमने ये डिवीज़न का प्रोसेस कितने टाइम किया, 8 टाइम्स। तो हम यहाँ पर लिखेंगे 8, your answer will be 8। जब आप डिवाइड भी करेंगे तब भी आपका 8 ही आएगा। 24 3 की टेबल में 8 टाइम्स आता है। तो इस तरीके से हमने रिपीटेड सब्ट्रैक्शन किया तो आपका आंसर 8 आया। देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल, 8 डिवाइड बाई 2, पहले आप 8 में से 2 को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा बताइए, 6 बचेगा। 6 में से फिर माइनस करेंगे 2 तो 4 बचेगा। 4 में से 2 माइनस करेंगे तो 2 बचेगा। 2 में से अगेन 2 माइनस करा तो हमने को यहाँ क्या मिल गया, 0। हमने यहाँ पर स्टॉप कर देना है, ठीक है। जब तक आपको 0 नहीं मिलेगा, क्योंकि अब आपके पास जैसे आपने स्वीट वाला एग्जाम्पल किया था, टॉफ़ी आपके पास बची ही नहीं, तो आप आगे बच्चों को क्या दोगे, कुछ भी नहीं दोगे। तो यहाँ तक आपका स्टॉप हो गया। अब कितनी बार, 1 2 3 और 4, 4 टाइम हमने डिवाइड किया तो इसका आंसर आ गया आपका 4, ठीक है बच्चे। इस तरीके से आप लोग division as a repeated subtraction को करोगे। देखिए बच्चे, अब आपका जो एक्सरसाइज है 6.2, इसको ओपन करिए पेज नंबर 39। देखिए बेटा, फर्स्ट आपको एग्जाम्पल करा हुआ है, इसके बेसिस में ही हम आगे के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका 150 डिवाइडेड बाई 30। सेम वही प्रोसेस है, अगेन आपने रिपीटेड सब्ट्रैक्शन से इसको सॉल्व करना है। आपने तब तक माइनस करते जाना है जब तक आपका यहाँ पर ज़ीरो ना मिल जाए। देखिए 150 में से 30 माइनस किया 120 आया, 120 में से अगेन 30 माइनस करोगे तो आपका कितना आएगा, 90 आएगा। 90 में से अगेन थर्टी, 90 में से 30 माइनस करेंगे तो 60 आया, 60 में से 30 माइनस किया तो 30 आया। अब 30 में से 30 माइनस किया तो 0, वी आर गेटिंग 0। हमने कितनी टाइम किया, 1 2 3 4 एंड 5, तो वी विल राइट हेयर 5, यानी कि 150 को जब हम 30 से डिवाइड करेंगे वी विल गेट 5। आइए बच्चे समझ में, तो ये आपका इस तरीके से एक आपको एग्जाम्पल दिया है। आइए अब हम इनके सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं।